Season five episode eight start होता है और वॉल्टर उसके ऑफिस में बैठा हुआ होता है। टॉड वहाँ आता है और उससे बोलता है कि तुमने कार जो स्क्रैप करने को बोली थी वो मैंने स्क्रैप कर दी है, यानी कि माइक की जो कार थी अब वॉल्टर ने टॉड से वो स्क्रैप करवा ली है। फिर वो उसे बोलता है कि हमें दूसरा जो बिजनेस है वो भी टेक केयर उसकी करनी पड़ेगी, यानी कि जो माइक की बॉडी है अब उसे भी उन्हें ठिकाने लगाना है। वॉल्टर ने उसकी गाड़ी की जो ट्रंक होती है उसमें माइक की बॉडी रखी हुई होती है। हमें एक बैरल भी दिखता है जिसमें एसिड वो डालने वाले होते हैं, पर तभी जेसी वहाँ आता है। वो जेसी से वो बॉडी छुपाते हैं। जेसी वॉल्टर से बात करना चाहता है। वो बोलता है कि अभी भी वो नौ लोग हैं, वो हमारे लिए प्रॉब्लम है। अब डीईए ने माइक के फिर से पैसे ले लिए हैं तो अब इनके लिए ये प्रॉब्लम है कि वो लोग कुछ बता देंगे। तो वॉल्टर बोलता है कि मैं ये संभाल लूँगा, मैं इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है इसकी वरी करने के लिए। तुम इस अब बिजनेस में नहीं हो तो तुम्हें इसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट सीन में हमें गस की जो लॉन्ड्री थी उसके मैनेजर से बात करते हुए डीए दिखते हैं। डीए से उसका जो लॉयर होता है वो एक डील मांग रहा होता है। लॉयर डीए से बोल रहा होता है कि मेरे क्लाइंट के लिए फुल इम्यूनिटी और बहुत सारी डिमांड उसने की हुई होती है। फिर हैंक उसे बोलता है कि हम सब ये नहीं मानने वाले, इस सेल ब्लॉक में तुम्हारे जैसे और आठ लोग हैं जो मुझे इससे बेटर डील दे देंगे। तो मैनेजर उससे बोलता है कि मैं तुम्हें ये चीज़ वो चीज़ें बता सकता हूँ कि जो तुम्हें कभी भी मालूम भी नहीं होगी। हैंक इंटरेस्टेड हो जाता है। अब जो उनके पास पैसे नहीं आने वाले, वो मैनेजर तब सब डिटेल्स हैंक को बता देने वाला है। नेक्स्ट सीन में लीडिया से मिलने वॉल्टर आता है। लीडिया से अब वो सब नाम लेने वाला है। जब वो उससे उस सब नामों के बारे में पूछता है तो लीडिया उससे बोलती है कि क्या इसकी गारंटी कि तुम मैं अगर तुम्हें नाम दे दूंगी तो तुम मुझे नहीं मारोगे। तुम सारे जो लूज एंड्स हैं वो पैक कर रहे हो, इसमें मेरा भी नाम आ सकता है, तुम मुझे भी मार दे सकते हो। फिर वो उसे एक बिजनेस प्रपोजिशन देती है। वो बोलती है कि तुम्हारा जो मैथ है तुम सिर्फ इसी कंट्री में एक ही एरिया में सप्लाई कर रहे हो, अगर तुम ये आउटसाइड द कंट्री एक बहुत बड़ा मार्केट है वहाँ अगर सेल कर सको तो। तो वॉल्टर बोलता है कि ये कैसे हो सकता है। फिर वो उसे चेक रिपब्लिक के बारे में बोलती है। वो बोलती है कि पूरे यूरोप में इसकी सबसे ज़्यादा डिमांड है और तुम वहाँ सप्लाई कर सकते हो। फिर वॉल्टर बोलता है कि अदर एंड में कौन इस बिजनेस को संभालेगा। तो वो बोलती है मैं बहुत सारे लोगों से बहुत सालों से बिजनेस करती आ रही हूँ, वो बहुत ही ट्रस्टेड टीम है हमारी। वॉल्टर को ट्रांसपोर्ट का भी क्वेश्चन होता है तो वो बोलती है मैं बहुत बड़ी कंपनी में काम करती हूँ तो इसका कोई भी इशू नहीं होगा क्योंकि हमारी कंपनी बहुत सारे चीज़ें सप्लाई करती रही थी ऑल ओवर द वर्ल्ड. वो फिर उसे बोलती है कि माइक तो अभी ज़िंदा नहीं रहा होगा, इसीलिए तुम इन नौ लोगों को मार रहे हो। तो वॉल्टर यस बोल देता है। फिर वो सबके नाम उसे दे देती है।
जब वो रेस्टोरेंट से चली जाती है तब वॉल्टर ने न्यूज़पेपर में राइसिन रखा हुआ है, यानी कि जब वो उसे नो नेम दे देने वाली थी तब वो उसे मार देने वाला था। फिर घर जाकर वॉल्टर उस राइसिन को इलेक्ट्रिक की सॉकेट्स जो होता है उसमें छुपा देता है। वॉल्टर फिर टॉड को बताता है कि तुम्हारे जो अंकल हैं जिनके प्रिजन में कनेक्शन है, मुझे उनसे बात करनी है। तो उनकी मीटिंग सेटअप होती है रात में। वॉल्टर उन्हें सब समझाता है, प्लान बताता है। इनका प्लान ये होता है कि सिर्फ दो मिनट में सारे नौ लोगों को डिफरेंट प्रिजन्स में जाकर वो लोग मार के आएंगे। इनसाइड ये जॉब होने वाला होता है, यानी कि प्रिजन में ऑलरेडी आदमी होने वाले होते हैं, तो वो जाकर सब लोगों को सिर्फ दो मिनट में मार देंगे। फिर तो टॉड के अंकल वॉल्टर को बोलते हैं कि ये बहुत ही डिफ़िकल्ट टास्क है, ये नियरली इम्पॉसिबल ही है। तो वॉल्टर बोलता है कि अगर तुमसे ना हो पाएगा तो मैं किसी और को ढूंढ लूँगा। फिर टॉड का अंकल उसे बोलता है कि यह हम कर लेंगे। नेक्स्ट डे वॉल्टर अपनी घड़ी देखता है और दो मिनट के टाइम में बहुत सारे मर्डर हमें दिखाए गए हैं, सारे नौ लोगों को मार दिया जाता है। हैंक को फिर ये सब पता चलता है कि उसके जो नौ विटनेसेस थे वो सब मर चुके हैं। वॉल्टर मरी के पास उसकी बेबी को देखने के लिए आया हुआ होता है। तो मरी उसे बोलती है कि हैंक का आज मूड अच्छा नहीं होने वाला, तो मैं उसके लिए आज कुक करने वाली हूँ। वो बहुत ही हरी कर रही होती है तो वॉल्टर बोलता है कि अब मैं भी यहाँ से चला जाता हूँ। जब हैंक आता है तो वो वॉल्टर को रुकने के लिए बोलता है, वो उसे ड्रिंक ऑफर करता है। फिर वो दोनों बैठते हैं। हैंक फिर उसे एक स्टोरी बताता है। वो बोलता है कि जब मैं टीनेजर था तो मुझे एक काम था, मुझे ट्रीज मार्क करने थे। मैं वुड्स में रहता था, दिन भर काम करता था और जो पैसे होते थे उससे मेरी पॉकेट मनी हो जाती थी, उससे मैं बियर वगैरह खरीदता था। मैं उस जॉब के बारे में बहुत ही आजकल सोच रहा हूँ। वो जॉब बहुत ही अच्छा था इस डीए के वर्क से। मैं सोच रहा हूँ कि मुझे वो जॉब बहुत ज़्यादा एंजॉय करना चाहिए था। उसे बहुत ही बुरा लग रहा होता है क्योंकि उसकी जो सब लीड्स होती है वो अब कुछ भी काम की नहीं रही। फिर सीरीज़ ऑफ सीन्स में हमें वॉल्टर का जो ऑपरेशन है वो बहुत ही अच्छा चल रहा है ये दिखता है। एरोप्लेन से चेक रिपब्लिक में भी सप्लाई हो रहा है, बहुत सारा मेथ कुक हो रहा है और वॉल्टर के पास बहुत सारे पैसे भी आ रहे हैं। अब नेक्स्ट सीन में मरी को स्काइलर मिलने आई हुई होती है। मरी को स्काइलर बहुत ही अच्छी लग रही होती है तो वो बोलती है कि तुम अब ठीक हो, जो साइकोलॉजिस्ट के पास तुम गई थी उससे ज़रा फ़ायदा हुआ है। फिर मरी उसे बोलती है कि तुम्हें अब तुम्हारे बच्चे को फिर से घर पर ले जाना चाहिए। स्काइलर फिर से उसे बोल रही होती कि मैं अब रेडी नहीं हूँ, तो मरी उसे बोलती है कि ऐसा कर कर तुम एक डिस्टेंस बना लूँगी, वो अच्छा नहीं होगा। वो उसे समझाती है। फिर स्काइलर घर आती है। घर आकर वो वॉल्टर के पास आती है। वॉल्टर से वो बोलती है कि चलो मुझे तुम्हें कुछ दिखाना है।
फिर वो उसे एक स्टोरेज स्पेस पर लेकर जाती है। वो स्टोरेज प्लेस को ओपन करती है और वहाँ बहुत सारे पैसे होते हैं। वो सब वो वॉल्टर को दिखाती है। वो वॉल्टर को बोलती है कि बहुत सारे पैसे जब आने लग गए और कार वॉश में रखना ज़रा रिस्की हो गया तो मैंने ये प्लेस रेंट कर लिया। मुझे मेरे बच्चे अब वापस चाहिए। मैं कितने दिन उनको उन्हें अपने घर से बाहर रख सकती हूँ। ये जो पैसे हैं ये बहुत ही इनफ है तुम्हें इस काम से बाहर निकल जाने के लिए। इतने पैसे हम दस जन्मों में भी स्पेंड नहीं कर सकते। वॉल्टर उससे पूछता है कि ये कितने पैसे हैं, तो स्काइलर बोलती है कि मुझे कोई भी आइडिया नहीं है कि कितने हैं। ये बहुत सारे अलग अलग नोट्स होते हैं, तो उसने वेट करने की भी कोशिश की होती है पर वो वेट भी नहीं कर सकती। फिर वॉल्टर हमें हॉस्पिटल में दिखाया गया है, वो फिर से टेस्ट कर रहा होता है। वॉल्टर फिर जेसी से मिलने आता है। वो जेसी से बोलता है कि मैं इधर ही था नेबरहुड में, तो मुझे लगा कि तुमसे मिलने मैं आ जाऊँ। जेसी बोलता है कि मुझे पता है कि तुमने उन लोगों के साथ क्या किया। वॉल्टर बताता है कि मुझे कोई चॉइस भी नहीं थी। वॉल्टर फिर सब्जेक्ट चेंज करता है और बोलता है कि मुझे हमारा जो आरवी थी वैसी आरवी दिखी थी, उसमें बुलेट होल्स वगैरह नहीं थे, पर इससे काम चल जाता है। जैसे सी जैसे भी बोलता है कि वो इतनी घटिया थी कि मुझे डर लगता था कि सिग्नल पे वो बंद पड़ जाएगी। पुलिस से मैं डरता था कि अगर वो बंद पड़ गई तो पुलिस भी हमें पकड़ लेगी। वॉल्टर बोलता है कि हमारे पास पैसे थे, क्यों हमने इसे चेंज नहीं किया। जैसी इस पर कुछ भी नहीं बोलता। वो बोलता है कि मुझे मेरे फ्रेंड से मिलने जाना है। वॉल्टर भी बोलता है कि मुझे भी जाना है, पर वॉल्टर जाकर जाते जाते बोल देता है कि मैंने तुम्हारे लिए कुछ छोड़ा है। जब जेसी देखता है तो वो बहुत सारे पैसे, यानी कि उसके जेसी के जो फाइव मिलियन डॉलर थे वो सब उसमें रखे हुए होते हैं। जेसी उसे अंदर रख लेता है। वॉल्टर फिर स्काइलर से आकर बोलता है कि अब मैं इस बिजनेस में नहीं रहा, मैंने ये सब अब छोड़ दिया है। फिर नेक्स्ट दिन सब लंच कर रहे होते हैं, वॉल्टर फैमिली और हैंक फैमिली। हैंक फिर टॉयलेट जाता है। हैंक जब टॉयलेट में होता है तो उसे एक बुक मिलती है। वो बुक वॉल्ट विटमन की जो पोएम्स होती है उसकी होती है। वो जब उसका फ्रंट देखता है तो वॉल्टर के लिए किसी ने गिफ्ट की होती है और उस पर लिखा होता है कि मेरा हीरो डब्ल्यू डब्ल्यू। और जिसने ये बुक वॉल्टर को दी हुई होती है उसके इनिशियल भी यहाँ होते हैं जी बी, यानी कि गेल बेटेकर, और डब्ल्यू डब्ल्यू का मीनिंग walter white है। ये सब अब हैंक फिगर आउट कर लेता है। हैंक को पूरा श्योर अब होना होता है, वो कोई भी डाउट नहीं रख सकता। हैंक को फिर याद आता है कि उसने जब डब्ल्यू डब्ल्यू वॉल्टर को दिखाया था तो वॉल्टर ने उसे बताया था कि ये वॉल्ट विटमन हो सकता है, पर अब उसे मालूम हो गया है कि उसका हाइजनबर्ग वॉल्टर ही है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।